आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं नरेश कौशल आज एक बार फिर दैनिक अर्थ प्रकाश समूह की ओर से लेकर आया हूँ आपके लिए प्रमुख हिंदी दैनिक समाचार पत्रों के मुख्य पृष्ठों के लीडिंग न्यूज़ और इसके साथ ही स्थानीय संस्करणों की प्रमुख खबरें। तो इससे पहले हम आपको बता दें कि आज के सभी समाचार पत्रों में कौन सी प्रमुख खबरें एक जैसी हैं। राजस्थान में सियासी उठापटक, जैसा कि आप सभी जानते हैं, टीवी चैनल्स में भी कल चलता रहा सारे दिन प्रोग्राम के राजभवन को गहलोत और उनके विधायकों ने घेराबंदी की, वहां अंदर जाकर नारेबाजी की। ये समाचार सभी अखबारों में प्रमुखता से है। इसके अलावा एक समाचार मोहाली खरड़ में एक गैंगस्टर छुपे हुए थे, वहाँ पे पुलिस के साथ उनकी मुठभेड़ हुई है। बाद में वो गोलीबारी के बाद वो गिरफ्तार हुए हैं, जिन पर लाखों रुपए का पुरस्कार भी रखा हुआ था। इसके अलावा navjotsinghsidhu जो पूर्व मंत्री हैं पंजाब के, एमएलए हैं, उन्होंने आरोप लगाया कि जब से उन्होंने मंत्री पद छोड़ा है उनके निर्वाचन क्षेत्र में जो है विकास कार्य लगभग ठप होकर रह गए। कोरोना का समाचार लगभग सभी अखबारों में, स्थानीय संख्या, देश और विदेशों में संक्रमित रोगियों की संख्या, उसका विस्तार से विवरण जैसे हर रोज़ होता है आज भी है। इसके अलावा एक बहुत ही दुखदायक समाचार है जींद जिले के गांव का, जहां एक कलयुगी बाप ने अपने पांच बच्चों की हत्या की और उसका खुलासा अभी कल ही हुआ है। तो आइए अब चलते हैं समाचार, अलग-अलग समाचार पत्रों की जो है उनकी खबरों की करते हैं समीक्षा। दैनिक अर्थ प्रकाश की समीक्षा से पहले आपको मैं स्मरण कराना चाहूँगा, कल के समाचार पत्रों में एक समाचार था कि महिलाएं अब सेना में सभी क्षेत्रों में, यानी कि सभी विंग होते हैं जो उनके, पहले दो विंग में जनरल बन सकती थी, टॉप पोजीशन पे जा सकती थी, लेकिन अब रास्ता साफ हो गया है कि जो भी हैं महिलाएं आर्मी में बड़ी कमीशन पोस्टों पे जाती हैं, वो सभी दस जो विंग हैं उनमें उच्च पदों पर जा सकेंगी। इनको लेकर टेंशन खल्लास में एक हल्की फुल्की बात बेटियों के, महिलाओं के सम्मान में इस तरह से कही गई है। परीक्षा में तो रहती ही थी अव्वल पहले आप, अब सेना में बनो बेटियों जनरल टॉपोटाप।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में सियासी उठापटक, ये है मुख्य शीर्षक दैनिक अर्थ प्रकाश का। विधानसभा सत्र बुलाने की जिद पर अड़े सीएम अशोक गहलोत, राजभवन में धरना दे रहे विधायक होटल लौटे। सीएम गहलोत ने कैबिनेट की मीटिंग बुलाई और सुरजेवाला जो प्रवक्ता हैं congress के रणदीप सुरजेवाला, उनका कहना है कि विधानसभा सत्र बुलाकर विरोधियों को कराना चाहते हैं चुप। और वंशानुगत congress किले के ध्वस्त होते युवा स्तंभ, ये एक विशेष टिप्पणी है, त्वरित टिप्पणी जिसको बोलते हैं, ये congress की सियासत को लेकर। इसके साथ ही सिद्धू का समाचार, जैसे मैंने बताया, navjotsinghsidhu, उन्होंने ये पत्र लिखा है मुख्यमंत्री को कि उनके इलाके में, उनके निर्वाचन क्षेत्र में काम नहीं हो रहा है। एक समाचार जो लोकतंत्र के लिए सुखद कहा जा सकता है, जिन जिन राज्यों में उपचुनाव होने हैं उसके बारे में पहले खबर थी कि वो स्थगित हो गए हैं, कोरोना की वजह से उनकी अनिश्चितता हो गई थी, उनमें राज्यसभा का भी एक चुनाव होना था। लेकिन अब ताज़ा समाचार यह है कि छप्पन विधानसभा सीटों और एक संसदीय सीट पर जो उपचुनाव है वो कराने का जो फैसला शीघ्र ही आयोग लेने जा रहा है। इसके अलावा दैनिक अर्थ प्रकाश में जननायक जनता पार्टी कार्यालय में कुक मिला संक्रमित, ये समाचार है। पहले समाचार आप शायद जानते होंगे कि dushyantchautala के एक निजी सचिव भी कोरोना से पीड़ित पाए गए थे, तो उनका जो निजी आवास, जो यहाँ चंडीगढ़ का आवास था, उसमें जो उनका ऑफिस था उसमें वो कार्यरत था, तो इस तरह से वहाँ जो है उसको बंद कर दिया था गया था उनके आवास को, और उसकी सैनिटाइजेशन हुई थी। अब इसी तरह से उनके जो jjp का कार्यालय है वहाँ भी एक कुक जो है वो संक्रमित पाया गया है। इसके अलावा गैंगस्टर जान व गुर्गे की मोहाली पुलिस के साथ फायरिंग, जैसा मैंने आपको शुरू में बताया, ये सेक्टर 125 है मोहाली का, वहाँ पे न्यू सनी इनक्लेव के पास अमन होम सोसाइटी में शुक्रवार को उस समय अफरा तफरी मच गई जब पुलिस व गैंगस्टरों में मुठभेड़ हो गई। इस दौरान पहले गैंगस्टरों ने पुलिस पर फायरिंग की, जिसके बाद पुलिस ने जवाबी फायरिंग कर गैंगस्टरों को दबोच लिया। उसमें एक गैंगस्टर जो है उनका मुख्य जो जान बुट्टर के नाम से बड़ा मशहूर है, उसके गोली लगी है, उसके चार गुर्गे भी साथ में पकड़े गए हैं। अब दैनिक भास्कर की बात करते हैं। दैनिक भास्कर ने बड़ा आकर्षक लीड शीर्षक दिया है, मुख्य शीर्षक राज हठ हठ स्थान। वो कहते हैं राज हठ, त्रिया हठ, बाल हठ। तो ये राज हठ एक तरह का उन्होंने कटाक्ष किया है कह लीजिए स्पीकर पर या गवर्नर पर, किसी पर भी कहा जा सकता है। तो सत्तर साल में पहली बार राज्यपाल ने सत्र बुलाने के लिए कैबिनेट की सलाह नहीं मानी। लोकतंत्र की जो भद पिट रही है राजस्थान में, वो सबके सामने है। मुख्यमंत्री गहलोत चाहते हैं कि तुरंत विधानसभा का सत्र बुलाया जाए ताकि वो अपनी मेजॉरिटी सिद्ध कर सकें। हालांकि उन्होंने जो पत्र गवर्नर को भेजा है सत्र बुलाने का, उसमें यह नहीं लिखा कि, कि वो बहुमत साबित करना चाहते हैं, लेकिन मंशा उनकी यही है और इसके लिए वो एक व्हिप जारी करना चाहते हैं। जो राजनीतिक क्षेत्रों का यही मानना है कि सचिन पायलट और जो उनके अठारह साथी जो हैं वो पार्टी में विद्रोह कर रहे हैं, उनको निकालने का एक रास्ता व्हिप के ज़रिए हो सकता है कि क्योंकि अगर वो शामिल नहीं होते विधानसभा सत्र में तो व्हिप का उल्लंघन माना जाएगा, तो स्पीकर उनको जो है बर्खास्त कर सकता है। तो ये समाचार काफ़ी विस्तार से दिया गया है। गहलोत ने राज्यपाल को जो प्रस्ताव भेजा है उसमें बहुमत परीक्षण का विश्वास मत का जिक्र नहीं, जैसा मैंने आपको बताया। इसके अलावा टेलीकॉम कंपनियों ने बयासी पॉइंट तीन लाख ग्राहक खोए। ये कोरोना के दौरान क्या हाल रहा है, अर्थव्यवस्था किस तरह से बिगड़ी है, तो ये अनुमान यहाँ से लगाया जा सकता है कि अप्रैल में टेलीकॉम कंपनियों ने बयासी हज़ार बयासी पॉइंट तीन लाख ग्राहक खो दिए हैं। ये जानकारी शुक्रवार को टेलीकॉम नियामक ट्राई की ओर से जारी डाटा से मिली है। इसके अलावा देश में कोरोना मरीज तेरह लाख के पार, मौतें इकतीस हज़ार के करीब। ये समाचार जो है प्रमुखता से यहाँ पे दिया गया। एक समाचार मुक्केबाज, जो विश्व प्रसिद्ध मुक्केबाज थे टायसन, जो अब आयु में तो चौवन वर्ष के हो चुके हैं, वो एक बार फिर रिंग में उतरने की तैयारी कर रहे हैं चौदह साल के बाद। इस समाचार को भी प्रथम पृष्ठ पर भास्कर ने लिया है। अब बात करते हैं आज समाज की। आज समाज में जो मुख्य समाचार के ऊपर फ्लायर लगाया गया है वो है अपहृत लैब असिस्टेंट की हत्या, सात और पुलिसकर्मी सस्पेंड। ये समाचार यूपी से उत्तर प्रदेश से संबंधित है। जैसा कि आप जानते हैं कि congress बार बार हमला कर रही है और इसी तरह से जो mulayamsinghyadav की पार्टी है वो भी इन पे योगी सरकार पर ये हमले कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर कानून व्यवस्था चरमराई हुई है। तो इसी तरह से योगी सरकार ने ये एक कार्रवाई की है। कानपुर में लैब टेक्नीशियन संजीत यादव हत्याकांड में ग्यारह पुलिसकर्मियों पर ये कार्रवाई हुई है। इसमें आईपीएस अफसर अपर्णा गुप्ता भी शामिल हैं, डीएसपी भी हैं, बहुत से लोग हैं। तो ये कहा जाता है कि इन्होंने, पुलिस ने बताया कि संजीत की हत्या की साजिश रचने वाला उनका दोस्त ही था जो उसके साथ लैब में काम करता था। दरअसल पुलिस ने संजीव यादव केस में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया।
तो इस तरह से ये खबर के साथ ही priyankagandhi की एक वक्तव्य उनका लगाया गया है, उत्तर प्रदेश में दम तोड़ चुकी है कानून व्यवस्था। और इसी के साथ akhileshyadav ने भी कहा है संजीव, संजीत यादव के परिजनों को देंगे 5 लाख। संजीव, संजीत यादव, akhileshyadav, आप अनुमान लगा सकते हैं कि 5 लाख रुपए क्यों दिए जा रहे हैं। राम मंदिर के पूजन पर रोक लगाने वाली याचिका खारिज। और इसके साथ ही राजस्थान का समाचार प्रमुखता से, congress ने राजभवन घेरा, राज्यपाल कलराज मिश्र ने कहा शॉर्ट नोटिस पर सत्र बुलाना संभव नहीं। वो कोरोना का कोई दे रहे हैं कारण कि कोरोना की वजह से, लेकिन जब मध्य प्रदेश में उठापटक हुई थी तब कोरोना की कोई ऐसी चिंता नहीं थी। वहाँ पे कमलनाथ सरकार की जो है गिरी है वो इसी कोरोना के दौरान गिरी। 24 घंटे में रिकॉर्ड 49,310 केस, तो ये बड़ा सेंसेशनल बात है जो हालात बिगड़ते जा रहे हैं। हरियाणा में 780 केस, पंजाब में 482 केस। और इसके साथ ही कोविड और चीन मामले में केंद्र को घेरा। ये rahulgandhi जो हैं वो आजकल एक सीरीज जैसे मन की बात करते हैं मोदी जी, उसी तरह से congress नेता जो हैं rahulgandhi वो भी कहते हैं कि पहले मैंने कोरोना वायरस पे चेतावनी दी सरकार को, फिर मैंने अर्थव्यवस्था को लेकर दी, अब चीन को लेकर दे रहा हूँ, लेकिन केंद्र उनकी बात को, मेरी चेतावनी को जो है वो कहते अनसुनी करता है, सुनता नहीं है, जिसका नतीजा है कि देश में आपदा बेचैनी फैली हुई है। तो उन्होंने चीन को लेकर अपनी बात को अनसुनी ना करने को कहा। राहुल ने शुक्रवार को ट्वीट कर कहा कि मैं कोविड उन्नीस अर्थव्यवस्था के बारे में सचेत करता रहा हूँ, उन्होंने मेरी चेतावनी नहीं मानी, नतीजा देश में आपदा। मैं चीन के बारे में सचेत करता रहूँ, वो भी नहीं सुनी। गुरुवार ने राहुल ने वीडियो सीरीज सत्य का सफ़र राहुल के साथ के जरिए सरकार को निशाने पर लिया और इस सीरीज की तीसरी कड़ी गुरुवार को जारी की गई है। तो सब अपनी अपनी मन की बातें कर रहे हैं, धरातल पे कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा। भारत चीन में बनी सहमति को लागू करें, चीन की नई साजिश, पाकिस्तान के साथ जैविक हथियारों की गोपनीय डील, दोनों बातें साथ साथ चल रही हैं। अब एक समाचार आ रहा है कि सीमा पर दोनों ओर से सेनाएं, चीन और भारत की सेनाएं, जैसा पहले समझौता हुआ वो पीछे हटने के लिए फिर तैयार हो गई हैं। पहले समाचार था कि चीन पीछे नहीं हट रही, चीन की चीनी सेनाएं। और इसके साथ ही दूसरा समाचार जो है वो है जैविक हथियारों के बारे में, ये गोपनीय डील बताई जा रही है चीन की और पाकिस्तान के बीच में। एयर मार्शल विवेक चौधरी पश्चिमी वायु कमान के प्रमुख नियुक्त। इसमें जो महत्वपूर्ण बात है कि पश्चिमी कमान का एक जो प्रमुख नियुक्त किया है वायुसेना में, वो राफेल के जो खेप है वो आ रही है, वो शामिल हो रही है। तो इस तरह से एक महत्व बनता है।
इन जो है अधिकारी का। आगे चलते हैं पंजाब केसरी। पंजाब केसरी में कोरोना की दवा का एम्स में ट्रायल, दिल्ली निवासी को लगा पहला टीका। पहले चरण में 375 लोगों का परीक्षण होगा। इन्होंने कोरोना के समाचार दवा को जो है वो प्रमुखता दी है। और दूसरा समाचार गहलोत से, राजस्थान की राजनीति से ही संबंधित है। शीर्षक है, सत्र बुलाने के लिए राजभवन ने गहलोत समर्थकों ने दिया धरना। चीन की जवाबी कार्रवाई, चेंगदू स्थित अमेरिकी वाणिज्य दूतावास किया बंद। पहले अमेरिका ने एक उनका दूतावास बंद किया था, उसके बदले में ये जवाबी कार्रवाई चीन ने भी की है। दिल्ली के 11 तीर्थ स्थलों की मिट्टी राम मंदिर के लिए भेजी जाएगी। और इसके साथ ही छप्पन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव का फैसला, जल्दी उपचुनाव की तिथि जो है घोषित की जाएगी। जैसा मैंने पहले बताया, दिल्ली और नोएडा में तीन ठिकानों पर सीबीआई की छापेमारी, यहाँ पे 190 करोड़ की एक धोखाधड़ी का मामला है। दैनिक जागरण की बात करते हैं। गहलोत ने दी धमकी, अगर जनता ने राजभवन घेरा तो हम जिम्मेदार नहीं। ग्यारह राज्यों में नशा सप्लाई करने वाले गिरोह के 20 सदस्य गिरफ्तार। ये पंजाब का एक समाचार है। ग्यारह राज्यों में नशीली दवाओं की सप्लाई करने वाला आगरा गैंग कहते थे इसको। बरनाला व मोगा से पुलिस ने गिरोह के जो बीस सदस्य हैं वो गिरफ्तार कर लिए हैं और इनसे बहुत ही भारी संख्या में जो नशीली गोलियां, कैप्सूल, सिरप की बोतलें ये मिली हैं। स्पीकर नहीं कर सकते बाकी विधायकों पर कार्रवाई, हाईकोर्ट ने ये कल फैसला लिया था। जैसे कि आप जानते हैं कि हाईकोर्ट, राजस्थान हाईकोर्ट में सचिन पायलट गए हुए हैं। उनका कहना है कि स्पीकर उनके खिलाफ कार्रवाई न करें, उनको विधायक पद से हटाने का, क्योंकि उन्होंने अभी कोई उल्लंघन नहीं किया किसी भी पार्टी के जो व्हिप का या नियमों का। उधर स्पीकर जो थे वो सुप्रीम कोर्ट गए थे कि मेरे को पूरा अधिकार है, मैं अभी मैंने कोई कार्रवाई नहीं की तो वो हाई कोर्ट में कैसे चले गए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फिर जो बॉल है वो हाई कोर्ट के पाले में भेज दी कि जो हाई कोर्ट फैसला करेगा फिर देखेंगे। तो कल हाई कोर्ट ने फिर चौबीस तारीख को डेट लगी थी, उन्होंने यथास्थिति बनाए रखने के लिए कहा है। दूसरा जो मैंने बोला कि कलयुगी बाप, वो सेंसेशनल जो समाचार है ये जींद जिले से संबंधित है। जींद का एक गांव है डिडवाड़ा, वहाँ के जमाउद्दीन ने तांत्रिक के जो है उसमें आके झांसे में आकर अपने बच्चों को एक के बाद एक बच्चों की, पांच बच्चों की उसने हत्या की। लास्ट में दो दो लड़कियां अभी पहले उसने गायब की, बाद में उसने सरपंच के ही किसी व्यक्ति को बता दिया कि ये लड़कियां मैंने गायब की थी, बाद में नहर में फेंक दी थी। तो इस तरह से उसके पुराने जो कुकर्म था उसका भी पूरा खुलासा चिट्ठा जो सामने आ गया और उसकी पत्नी ये कह रही है कि उसको सज़ा मिलनी चाहिए।
बॉटम पे खबर दी है, बुद्ध धरा के विनय कराएंगे श्री राम मंदिर का भूमि पूजन। ये जो विनय विनय जी हैं, ये बहुत ही विद्वान हैं। काशी विद्युत परिषद के संगठन मंत्री प्रोफेसर विनय कुमार पांडे बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली कुशीनगरी में विशनपुरा के रहने वाले हैं। तो ये काफ़ी एजुकेटेड हैं, बी एच यू में पढ़े हैं। पूजन में आएंगे दो सौ अट्ठासी मेहमान। ये था दैनिक जागरण। अमर उजाला को लेते हैं। राजभवन में पाँच घंटे धरना, जैसे मैंने बताया गहलोत और उनके विधायक चार बसों में भरकर आए थे बाहर से और वहाँ के नारेबाजी भी हुई। तो गहलोत ने वहाँ एक और चेतावनी भी दी है। गवर्नर ने तो ये कहा कि देखिए आप राजभवन को भी नहीं संभाल सकते, यानी कि उसका भी घेराव हो जाता है, तो आप काहे की सरकार चला रहे हैं, काहे कि आप गृह विभाग है, कैसा है आपका। उन्होंने तो ये लांछन लगाया। गहलोत ने कहा कि नहीं, अब अगर जनता ने घेराव कर लिया तो मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं जिम्मेवार नहीं हूँ। तो इस तरह की उठापटक लोकतंत्र का जो मूल्यों का जो पतन है वो शरेआम एक नंगे नाच की तरह हो रहा। दूसरा समाचार है रोहतक से बर्खास्त पुलिसकर्मी की कोर्ट परिसर के पीछे से अपहरण कर हत्या। वो कोर्ट में गया था, एक पुलिसकर्मी वैसे पहले से बर्खास्त है, वो किसी और मामले में कोर्ट में गया था, लेकिन छः नकाबपोशों ने उसको पकड़ा और थोड़ी दूर ले जाकर उसको गोलियों से हत्या कर दी। पुल के नीचे उसका शव बरामद हुआ। महत्वपूर्ण बात यह है कि उसी दिन मुख्यमंत्री रोहतक शहर में ही थे। एक समाचार जो युवाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा सकता है, इंजीनियरिंग मैनेजमेंट की 2.6 लाख सीटें खत्म, तेरह सौ छियासी कॉलेजों में नहीं किया नवीनीकरण, आवेदन चौवाली की मान्यता रद्द। यानी कि लोग ज़्यादा आ नहीं रहे, इसलिए एक सौ अस्सी के करीब तो तकनीकी कॉलेज जो है बंद हो चुके हैं। तेरह सौ छियासी ने नवीकरण का आवेदन ही नहीं किया। मनमानी फीस व नियमों की अनदेखी पर चौवाली की मान्यता रद्द की गई है। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने इस साल इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट, फार्मेसी और अन्य प्रोग्रामों में स्नातक, स्नातकोत्तर और डिप्लोमा के लिए सीट फाइनल करने का काम पूरा कर लिया है। तो ये था अमर उजाला। दैनिक ट्रिब्यून की बात करते हैं। दैनिक ट्रिब्यून ने भी गहलोत के समाचार को प्रमुखता दी है और इसके साथ ही विदेशी मुद्रा भंडार बढ़कर हुआ अरबों डॉलर जो है और बड़ा है ये। तो इसके अलावा देश में नहीं थम रहा कोरोना का कहर, एक दिन में रिकॉर्ड उनचास हज़ार से ज़्यादा मामले। इस खबर को महत्वपूर्ण ढंग से लगाया गया है। और दो बेटियों को जहर देकर नहर में फेंका, वो समाचार वही है जिसने तीन बच्चे पहले भी मारे थे तांत्रिक के झांसे में आकर। इसके बाद राम मंदिर की नींव के लिए दिल्ली के ग्यारह स्थानों की मिट्टी अयोध्या अयोध्या भेजी जाएगी। एक और समाचार अखबारों में है, सोनिया ने जो है वो पूर्व जो प्रधानमंत्री थे नरसिंह राव, उनकी प्रशंसा की है। अब हम स्थानीय समाचारों को लेते हैं। चंडीगढ़ केसरी, पंजाब केसरी का स्थानीय संस्करण, खरड़ में एनकाउंटर गैंग जान बुट्टर चार साथियों से गिरफ्तार, ये समाचार के हम जिक्र कर चुके हैं। घर में संदिग्ध हालत में मिला चंडीगढ़ के होमगार्ड का शव। ट्राई सिटी कोरोना के 67 केसेस, नहीं बिक रहा अधिक दाम पर सैनिटाइजर, मास्क की क्वालिटी की भी जांच हो रही है। ये पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में ये केस था कि मास्क महंगे बिक रहे हैं और सैनिटाइजर घटिया किस्म का ना बिक रहा हो, तो इसको लेकर बातचीत चल रही है। सेक्टर बयालीस में सैर कर रही महिला की चीन छीन कर फरार। ये मोटरसाइकिल पे आए थे, लेकिन इनका जो सीसीटीवी में सारा जो ये नाटक था ये कैद हो चुका है। इसके अलावा इकसठ करोड़ की सेल की टैक्स का एक पैसा नहीं दिया। ये एक कंपनी बना रखी है, छः कंपनियां एक ही जगह से चल रही हैं, तो इस तरह से पाइप्स और टाइल्स का काम ये फर्में करती हैं, लेकिन ये सारा फर्जी काम था और इसमें करोड़ों रुपए का टैक्स जो है उसकी चोरी भी हुई है। जागरण सिटी को लेते हैं। खरड़ में पुलिस से मुठभेड़ में गैंगस्टर नवदीप बुट्टर को लगी गोली, इस समाचार का हम जिक्र कर चुके हैं। स्थानीय संक्रमण का जो स्थानीय ट्राई सिटी की पोजीशन है उसको हम बता देते हैं, ये जा, जागरण सिटी में भी है। कुल केस 24 घंटे में चंडीगढ़ में तेईस, कुल केस 823 और नए तेईस। हम नए केस बाकी बताते हैं। चंडीगढ़ में पंचकुला में 25 नए, मोहाली में 19 नए केस। तो इसके अलावा मोहाली में 19 नए मामले सामने आए, बाईस लोगों को मिली छुट्टी, अब तक तेरह की मौत। मोहाली और पंचकुला ने बढ़ाई चंडीगढ़ की चिंता, एक हफ्ते से तीनों शहरों में रोजाना आ रहे हैं सत्तर से ज़्यादा वायरस के पॉजिटिव केस। कोरोना के चलते इस बार स्वतंत्रता दिवस पर राजभवन में नहीं होगा एट होम। ये बड़ा महत्वपूर्ण समाचार है। गृह मंत्रालय, केंद्रीय गृह मंत्रालय से जैसे दिशा निर्देश आए हैं उसके हिसाब से जो स्वतंत्रता दिवस समारोह भी होता है वो परेड ग्राउंड में यहाँ होना था, वहाँ पे कर्मचारियों को जो सम्मानित किया जाता है उनके नाम जरूर घोषित किए जाएंगे, लेकिन उनको मंच पर नहीं बुलाया जाएगा। तो इस तरह से डिस्टेंस रखा जाएगा, सीमित संख्या होगी, बच्चों को शायद नहीं बुलाया जाएगा। अब आज समाज चंडीगढ़ का जो स्थानीय संस्करण है उसको लेते हैं। जॉन बुट्टर गैंगस्टर की समाचार को इन्होंने भी प्रमुखता से दिया है। प्रस्तावित ऑनलाइन चुनाव का विरोध, ये बार एसोसिएशन की खबर है पंजाब हरियाणा की। वहाँ पे पहले ये था कि ऑनलाइन इलेक्शन होंगे, लेकिन इसका कुछ लोगों ने, कुछ वकीलों ने जो है उसका विरोध किया है। इसके अलावा चंडीगढ़ के कॉलेजों में दाखिले को लेकर हो, होगा घमासान। ऑनलाइन इस बार जैसा पहले भी बताया जा चुका, ऑनलाइन प्रॉस्पेक्ट मिलेंगे, ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी कड़ी में शुक्रवार को हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की ओर से जॉइंट प्रोस्पेक्ट लॉन्च किए गए, जिसे देखकर छात्र दाखिले को लेकर अब आवेदन कर सकेंगे।25July से आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। तो इसमें हॉस्टलों में थोड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि हॉस्टलों में जो संख्या है वो कम रखी गई है। फीस जो है वो भी ऑनलाइन जमा होगी। अंडर ग्रेजुएट कोर्स के 18,215 सीटों पर होगा दाखिला। तो ये इसके बाद हम बात करते हैं चंडीगढ़ भास्कर। मर्डर डकैती और फिरौती के अठारह मामलों में आरोपी जान बुट्टर चार साहित्यों सहित गिरफ्तार। पहले मुठभेड़ हुई जैसे बताया गया। एक खबर बड़ी महत्वपूर्ण यह है कि चंडीगढ़ में 21 कोरोना के भाजपा प्रदेशाध्यक्ष, चंडीगढ़ के जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं अरुण सूद, उनकी पति भी पत्नी जो है वो भी संक्रमित पाई गई है वायरस से। और एक जो पहले मैं बता भी चुका हूँ कि अब तक की सबसे बड़ी टैक्स की हेराफेरी करने वाली एक कंपनी है, छः एजेंसियाँ उसने बना रखी हैं, एम्बुलेंस, थ्री व्हीलर, बाइक के, के नाम पर जनरेट बिल किए जाते हैं, ई बिल बनाए जाते हैं। और ये जो है मनी माजरा में है इनके एड्रेस सारी कंपनियों के। S R agency shop number सात सौ सतहत्तर Govindpura Mani Majra, global home solution Mani Majra, Rajat enterprise shop Mani Majra, politic Polytech euro sales और अम्बा एजेंसी गोविंदपुरा मनी माजरा। और एक समाचार जो पहले कुछ दिन पूर्व हाई कोर्ट ने कहा था कि अगर किसी गाड़ी पे स्टिकर वगैरह लगाए जाते हैं तो उनको उनका जो है उनकी वो रजिस्ट्रेशन हो सकती है गाड़ी की, कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाना चाहिए, बशर्ते गाड़ी का कलर नहीं चेंज होना चाहिए, उसके डिज़ाइन में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। लेकिन अब उस हाई कोर्ट के ही फैसले को चैलेंज किया गया है कि जिस गाड़ी की वो बात कर रहे हैं उस गाड़ी का तो बिल्कुल रंग भी चेंज किया गया है, इसलिए वो जो उस गाड़ी पास नहीं होनी चाहिए, ये दोबारा से कोर्ट में केस गया है। अमर उजाला का माई सिटी, तेल का खेल, सरकारी वाहनों में पेट्रोल से दौड़ी निजी कारें। ये समाचार भी बहुत महत्वपूर्ण भी है और भ्रष्टाचार का एक एग्जाम्पल है। मनी माजरा का एक विभाग का स्टोर है, वहाँ पे ईंधन जो है सरेआम सरकारी गाड़ियों से निकाल के जो है दूसरी गाड़ियों में डाला जा रहा है। एक समाचार जैसे पहले से चल रही है बात, एक पंचकूला का जो होटल है वहाँ पे एक उद्योगपति, मोहाली के उद्योगपति ने वहाँ पे सुसाइड किया था, ये होटल माउंट होटल में जाकर। तो वहाँ पे जो उसकी जो उसने अपने आत्महत्या का नोट लिखा था, उसने इसलिए वहाँ जाके लिखा, ये भी लिखा है उसने कि मैं पेन ड्राइव वगैरह इसलिए वहाँ लेके गया था ताकि पंजाब में कोई मेरे जो लिखी हुई चीज़ें हैं रिकॉर्ड को खुर्द बुर्द ना कर दे, इसलिए मैं हरियाणा साइड में गया था। इस तरह शराब कारोबारी अरविंद सिंगला की कोठी पर फायरिंग के आरोपी शूटर नितिन को जेल भेजा। ये जो फायरिंग थी तैंतीस सेक्टर में इकतीस मई को हुई थी। नहीं थम रहा कोरोना का कहर, ट्राई सिटी में मिले सतासठ केस, ये पहले ही हम बता चुके हैं। इसी तरह से अब हम बात करते हैं चंडीगढ़ दैनिक दैनिक ट्रिब्यून की। राजकीय विद्यालय हंगोला का परिणाम शत प्रतिशत, ये रायपुर रानीखंड का एक राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विश्वविद्यालय है, उसकी खबर है। बापूधाम में दोबारा स्क्रीनिंग के आदेश, पहले भी बापूधाम को लॉकडाउन में पूरा रखा गया था, अब फिर वहाँ पे कुछ चिंता की बात है कोरोना को लेकर। अब हम बात करते हैं ट्राई सिटी प्रकाश, दैनिक अर्थ प्रकाश का स्थानीय संस्करण। उत्तर हरियाणा के कोरोना मरीजों को मिलेगा जीवनदान, ये कहना है विधानसभा के स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता का। उन्होंने प्लाज्मा सेंटर का उद्घाटन वहाँ पे किया है और उन्होंने ये भी कहा है कि कोविड उन्नीस से जारी जंग में हरियाणा ने शुक्रवार को बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है। तो प्रदेश की राजधानी से सटे पंचकुला में प्रदेश का पांचवा प्लाज्मा सेंटर स्थापित कर दिया गया है, इसका उद्घाटन किया है गुप्ता जी ने। शहर में कोरोना के तेईस केस आने की खबर और चेन छीन कर फरार हुए ये बयालीस सेक्टर में महिला सुबह छः बजे सैर करने जा रही थी सीसीटीवी में। ये जैसे मैंने पहले भी बताया है कि ये सारा जो मामला था वो कैद हो गया है। तो ये थी जो महत्वपूर्ण स्थानीय समाचारों की खबरें। हम अपनी बात को यहीं पे विराम देने से पहले आपसे फिर एक अपील करेंगे कि कोरोना के इस दौर में बहुत ही ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। अपना लोगों के साथ शारीरिक जो दूरी है, डिस्टेंस, वो बनाना बहुत ज़रूरी है। सोशल डिस्टेंसिंग अंग्रेजी शब्द है, सोशली तो हमें एक दूसरे से जुड़कर ही रहना चाहिए। इसी के साथ अपनी बात को विराम देने से पहले आपको फिर विदा लेना चाहता हूँ और कल फिर नई खबरों, ताज़ा खबरों के साथ फिर आपसे मुलाकात करेंगे। अंत में मैं आपको एक सुभाषित जो दैनिक अर्थ प्रकाश में हर रोज़ सुभाषित प्रकाश होता है, मैं सुनाना चाहूँगा। किसी को अपना बनाने के लिए हमारी सारी खूबियाँ कम पड़ जाती हैं, जबकि किसी को खोने के लिए एक ही कमी काफ़ी है। धन्यवाद, नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।